आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि Brunner's gland जो होते हैं उसका लोकेशन मतलब कि कहाँ पे पाए जाते हैं और किस लेयर में होते हैं वो, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम थोड़ा बेसिक पे चलते हैं, ठीक है। यानी कि अब हम इस क्वेश्चन को ऐसा सॉल्व करेंगे कि आगे इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो हम उसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो हम देखते हैं एलिमेंट्री कैनाल के बारे में। हमारा जो एलिमेंट्री कैनाल होता है उसकी बेसिकली चार लेयर्स होती हैं, ठीक है। कौन कौन सी होती हैं? सबसे पहले सेरोसा, ठीक है, फिर उसके अंदर आती है हमारी मस्कुलरिस एक्सटर्ना, ठीक है। थर्ड नंबर पे आती है आउटर टू इनर है, ठीक है, आउटर वाली ये है, फिर अब उसके अंदर इनर की पोर्शन की साइड जा रहे हैं, ठीक है। फिर आएगी हमारा सब म्यूकोसा, सब म्यूकोसा के बाद आता है हमारा फाइनली सबसे इनर मोस्ट लेयर म्यूकोसा, ठीक है। अब इसको बताने का एक रीजन है। देखो जो सेरोसा होता है हमारा ये आउटर मोस्ट है और क्या है, ये थिन एक बस मेम्ब्रेन है जो कवर कर रही है किसको, मस्कुलरिस एक्सटर्ना को, उसका ऐसा कुछ फीचर नहीं है। मस्कुलरिस एक्सटर्ना जो होती है इसमें दो तरह की मसल्स होती हैं, आउटर वाली साइड पे होता है लॉन्गिट्यूडनल मसल्स और इनर वाली साइड पे प्रेजेंट होता है सर्कुलर मसल्स। और इनका फंक्शन क्या होता है, ये करवाती हैं पेरिस्टालसिस मूवमेंट जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल में होता है, ठीक है। अब आते हैं हम सब म्यूकोसा पे। सब म्यूकोसा जो होता है इसमें क्या प्रेजेंट होती हैं, ब्लड वेसल्स, लिम्फ वेसल्स जिसको हम लैक्टील्स कहते हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं सारे ग्लैंड्स, ठीक है। अब देखा इसका इंपॉर्टेंस क्यों बताया कि अगर आपको कोई क्वेश्चन में आपको नहीं आता और आपसे कोई पूछता है कि ग्लैंड्स जो होते हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं और ऑप्शन में सिर्फ सब म्यूकोसा भी दे रखा होगा, तो आप किसी भी एलिमेंट्री कैनाल के पोर्शन में सब म्यूकोसा वाला पोर्शन को करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कुछ कंफ्यूजन भी होगा तो भी सब म्यूकोसा हमारा ऑलमोस्ट करेक्ट ही होगा। Most of the time glands जो होते हैं सारे सब म्यूकोसा में होते हैं, ठीक है। म्यूकोसा जो होता है हमारा यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं विलाय, ठीक है, माइक्रोविलाय और कुछ लिम्फॉइड टिश्यू प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि हमारा पियर्स पैचेस होता है इंटेस्टाइन में, ठीक है, और माल्ट्स होता है म्यूकोसल एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू। तो ये सारे कहाँ पे होते हैं, म्यूकोसा में होते हैं, ठीक है। तो यानी कि अब देखो हमारे दो क्वेश्चन, दो ऑप्शन तो इजीली एलिमिनेट हो गए जिसमें म्यूकोसा दे रखा है। अब फाइनली हमारा क्या बचा, ड्यूडेनम या स्टमक। तो हमारा जो Brunner's glands होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं ड्यूडेनम में, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो एकदम करेक्ट है। और इसका फंक्शन क्या होता है, ये सिक्रीट करते हैं म्यूकस, ठीक है, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, और इनको हम क्या कहते हैं, इसलिए इसका नाम, दूसरा नाम क्या होता है, mucus glands. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।